नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको दोस्तों अगर आप रेलवे विंडो से ततकाल टिकट लेते हैं लाइन लगा कर तो आपके लिए एक नहीं चीज ले करके आया हूं कि अब आपको ततकाल टिकट लेने के लिए अगर रेलवे विंडो से लेना है तो आपको लाइन नही लगानी पड़ेगी आप online line लगा सकते हैं अपना नमबर जनरेट कर सकते हैं और यह घर बैठे आप आराम से कर सकते हैं तो यह सुविधा जो है ततकाल टिकट के लिए online तो यह सुविधा कुछ ही जगों पर जो है कि वह सुरू की गई है तो यहां पर आप लिस्ट देख सकते हैं कि कौन-कौन से स्टेस्नों पर यह सुविधा हाल फिलाल में उपलब्द है जो है कि ततकाल टिकट के लिए online लगाने की तो यहां पर कुछ वार्णिंग आ रहा है कि do not make your e-token booking through any agent और दलाल दलाल के जरीए e-token booking जो है कि वह आप मत कीजिए या फिर किसी agent के जरीए अगर वह आप से पैसे मांगते क्योंकि यह सुविधा पूरी तरह से निसूलक है तो इस पे आपको इस सुविधा के इस्तमाल करने के लिए सबसे पहले आपको यहां प आइडी नंबर वगेरे देना पड़ेगा फोट अप्लोड करना पड़े और उसके बाद में आपको जब भी ततकाल टिकट बुक करना है रेलवे विंड़ो से आप आप अपना जो है कि टिकट नंबर एक जनरेट हो जाएगा और आप उसमें लिखा होगा कि आपके कौन से काउंटर पे कौन सा नंबर है कौन सी लाइन में कौन सा नंबर हो आपको मिल जाएगा तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको क्या क्या करना होगा सबसे पहले तो यहाँ पे आपको वेबसाइट पे एक मिनट साइन आउट कर देता हूँ साइन आउट कर दिया मैंने तो फिर आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने पर जो है कि आपके सामने एक फॉम खुलेगा इसमें आपको अपना मोबाइल नंबर 10 डिजिट का पासवर्ड बनाना पड़ेगा पहला नाम सेकेंड नेम और जो आपको इमेल जेंडर सेलेक्ट केटेगरी एज अपना आईडी प्रूफ भी यहां पे देना पड़ेगा और याद रखिए जो आईडी प्रूफ आपको देंगे उसकी कॉपी भी आपको अप्लोड करनी पड़ेगी तो आपको अधार आईडी प्रूफ जो स्कैन करके करनी पड़ेगी यहां पर देखिए अधार आईडी प्रूफ गर देना तो आधार आईडी आप सेलेक्ट करना होगा यहां पर आधार आईडी नंबर आपको एटर और फिर आपको जो है कि प्रोफाइल इमेज और आईडी प्रूफ पर डॉक्यमेंट स्कैन करके इस तरह से जो है पांच नंबर का वेरिफिकेशन कोड है तो आपको जैसे आप वेरिफाई करेंगे आपका अकाउंट वेरिफाई हो जाएगा और उसके बाद में आप जो है एक बार अकाउंट आपका एक्टिव हो जाने के बाद में आप बूकिंग पर क्लिक करेंगे तो आपको booking कर सकते हैं एक token पे तो यहां से आपका token generate हो जाएगा और उसमें आप जो है आपको आपका line नमर कौन सा line उस line में भी आपका कौन सा नमर है वो चीज़ है आपको यहां से आपके SMS के जरीए मिल जाएगा तो counter पे आपको क्या लाइन में खड़े होने की जरूरत नहीं है जैसे यूपी और बिहार वगएर हमारे यहां काफी दिक्कत है कि लोग रात रात में जाके स्टेशन पर ही सो जाते हैं तदकाल टिकट लेने के लिए तो यह सुविदा जोए कि अभी हाल किलाल राजस्थान और हरियान के कुछ स्टेशनों पर अवेलेबल हैं और उम्मीद करते हैं कि यह जल्द से जल्द यूपी ब्याहर में भी आ जाए ताकि वहां के लोग भी काफी परिशानी उठाते हैं तो इस तरह से आप तकाल टिकट के लिए ऑनलाइन टोकन जनरेट कर सकते हैं या आप देखे दिया हुआ ऑनलाइन इलेक्रोनिक वीविंग टोकन सिस्टम तो आप ऑनलाइन जो है कि लाइन अपना लगा सकते हैं तकाल टिकट के लिए और इसको 24 घंटे पहले आप तो यहां पर देखी कुछ गाइडलाइन अगरा दी हुए है कि बिफोर बिफोर बुकिंग पैसेंजर मस्त रिजिस्टर देंसेल्ब्स एट यह यह आपकी साइट दी हुए है टोकें बीकें मंदलसेवा.com पूर रिजिस्टर योजिस्टर योजियोर मोबाइल नंबर नेम के आठ बज़े से लेकर साम के पांच बज़े तक जो है आपको टोकें तत्काल टिकट के लिए बुक कर सकते हैं इलेक्ट्रोनिक टोकें तो यहां पर जितना जल्दी सुबह में आपका नंबर आने की संभावना उतना पहले आपको टिकट मिल जाएगा और यहां पे देख साम को साड़े 5 से साड़े साथ की बीच में आपको उसी दिन जी दिन आप बुक करेंगे, आपको सारी डीटेज मिल जाएगी, आपका काउंटर नम्मर कौन सा है, कौन सी लाइन में क्या नम्मर है, पोचीजे, इफ SMS डजन्ट कम बिट्विन अबोब टाइम, SMS कैन बी री जनरेटेड बाई यूजर ऑन क्लिकिंग री सेंट टोकन ओन, यह आप जो है कि दुबारा अगर नहीं SMS आता है, तो आप दुबारा इसको जनरेट कर सकते हैं, पैसेंजर मस्ट कैरी देर SMS और रजिस्टरड आईड इस सारी चीजों का ध्यान रखी है, जब आप टोकन के लिए जाएंगे, तो टोकन लेकर के आप तदकार टिकेट बुक कराने के लिए जाएंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यूजर लोगिन, तो यहाँ से आप एक बार ID बनाने के बाद में, वेरिफाई हो जाने होगा, और दोस्ते इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए, ताकि सबको यह बात पता चले और सभी इसका फाइदा उठाए, तन्यवाद,